हेलो Investographer, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। रिसेंटली मुझे 300 से भी ज्यादा मैसेज मिले जिसमें बस एक सवाल पूछा गया था कि क्या मार्केट यहां से क्रैश हो सकता है। काफी सारे इन्वेस्टर्स को यह डर लग रहा है। उसके पीछे के रीजन भी वैसे ही है। ईरान की तरफ से रिसेंटली इसराइल के ऊपर रॉकेट फायर किए गए, जिसकी वजह से मिडल ईस्ट में वापस से एक बार टेंशन हमें बढ़ता हुआ देखने को मिला। चाइना की तरफ से स्टिमुलस पैकेज जो है वो रिलीज किया गया, जिसकी वजह से इंडिया और ग्लोबली प्रॉफिट बुकिंग हमें होती हुई देखने को मिली और वो पैसा चाइना में हमें जाता हुआ देखने को मिला। यूएस की तरफ से इंटरेस्ट रेट जरूर कम किए गए हैं, बट इसके बाद भी यूएस का इकोनॉमिकल डेटा हमें ठीक होता हुआ देखने को नहीं मिला है। ऐसे में काफी सारे इन्वेस्टर्स को यह लगता है कि मार्केट यहां से क्रैश हो सकता है और ऐसे में उन्हें यह डर है कि पिछले 3-4 सालों में मेहनत से जो पैसा कमाया है वो पैसा इस क्रैश में चला ना जाए, और इसीलिए ये सारे लोग एक अल्टरनेट इन्वेस्टमेंट ऑप्शन को ढूंढ रहे हैं। मुझे लगता है कि एक सबसे अच्छा alternate investment option current situation में गोल्ड हो सकता है। इसके पीछे के रीजन भी वैसे ही है। रिसेंटली इंडियन गवर्नमेंट ने गोल्ड के ऊपर से 9% कस्टम ड्यूटी कम की, जिसकी वजह से इंडिया में हमें गोल्ड की प्राइसेस ड्रॉप होती हुई देखने को मिल रही थी। इसी वजह से यह सही समय है जहां पर आप गोल्ड में इन्वेस्ट करने के लिए देख सकते हो। बट गोल्ड में इन्वेस्ट करने का सही तरीका क्या है? अगर आप फिजिकल गोल्ड खरीदते हो तो वो गोल्ड चोरी होने के चांसेस होते हैं, उसको ठीक से स्टोर करना पड़ता है, आपको उस पर मेकिंग चार्जेस देने पड़ते हैं, जिसकी वजह से ना ये एक सेफ इन्वेस्टमेंट हो पाता है और ना ही ये एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टमेंट हो पाता है। अगर आप सॉवरिन बॉन्ड में पैसा डालते हो तो गोल्ड सॉवरिन बॉन्ड में आपको एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए अपना पैसा लॉक करके रखना पड़ता है, और इसीलिए गोल्ड में इन्वेस्ट करने का जो सबसे अच्छा तरीका होता है वो होता है gold etf. रिसेंटली groww की तरफ से भी gold etf यहां पर लॉन्च किया गया है, जिसका एनएफओ 7 अक्टूबर से लेकर 18 अक्टूबर के बीच में आपको चलता हुआ देखने को मिलेगा। इसके बारे में हम और ज्यादा डिटेल में बात करेंगे। अभी हम गोल्ड में किस तरह से इन्वेस्ट करना है उसके बारे में थोड़ा सा सीखते हैं। अब अगर आप gold etf me invest करते हो तो उसके फायदे क्या है? सबसे बड़ा फायदा है कि gold etf की जो प्राइस है वो गोल्ड की प्राइस के साथ अलाइन होती है। आप देख रहे होगे कि रोज ही गोल्ड की प्राइस जो है वो हमें ऊपर जाती हुई देखने को मिल रही है। ऐसे में अगर किसी ने gold etf में इन्वेस्ट किया होगा तो उसका भी पोर्टफोलियो हमें ऊपर जाता हुआ देखने को मिलेगा। गोल्ड की प्राइसेस अगर ड्रॉप होती है तो आपको etf की प्राइसेस भी ड्रॉप होती हुई देखने को मिलेगी। गोल्ड की प्राइसेस अगर ऊपर जाती हुई देखने को मिलती है तो आपको etf की प्राइसेस भी ऊपर जाती हुई देखने को मिलेगी। इस फ्लक्चुएशन का फायदा भी आप इन्वेस्टमेंट के लिए उठा सकते हैं।
जब भी हमें गोल्ड की प्राइसेस नीचे आती हुई देखने को मिले तब आप gold etf me invest करने के लिए देख सकते हो। और जब प्राइसेस हमें एक अच्छा खासा प्रॉफिट दे रही हो, जब गोल्ड हमें एक अच्छा खासा प्रॉफिट दे रहा हो, तब आप प्रॉफिट बुक करने के लिए भी इस फ्लक्चुएशन का यूज कर सकते हो। साथ ही साथ जो दूसरा सबसे बड़ा फायदा होता है वो ये है कि gold etf इंडिया में रेगुलेटेड और ट्रांसपेरेंट है। ऐसे में काफी बड़ा जो इश्यू होता है गोल्ड में इन्वेस्ट करने का, गोल्ड की प्योरिटी, वो यहां पर खत्म हो जाता है, क्योंकि आप फिजिकल गोल्ड नहीं खरीद रहे हो, आप एक etf खरीद रहे हो जो इंडियन गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर्ड है। ऐसे में वो पूरी तरह से रेगुलेटेड है और वो ट्रांसपेरेंट है। साथ ही साथ गोल्ड एक अच्छा हेज होता है। तो ऐसे में अगर आपका स्टॉक मार्केट का जो रिटर्न है वो अगर आपको नीचे जाता हुआ देखने को मिल रहा, अगर स्टॉक मार्केट आपको गिरता हुआ देखने को मिल रहा हो, तो ऐसे में गोल्ड की प्राइसेस वहां पर आपको ऊपर जाती हुई देखने को मिल सकती है और इसीलिए सालों से गोल्ड को एक अच्छे हेज के रूप में भी यूज किया जाता है। साथ ही साथ etf इजी टू बाय और इजी टू सेल है। आप अपने डीमैट अकाउंट से gold etf को बाय कर सकते हो और gold etf को सेल कर सकते हो। तो अगर आपको कभी जाकर लिक्विडेट करना हो अपने पोजीशंस को, तो इजीली आप उसको लिक्विडेट करने के लिए देख सकते हो। आपको बाहर नहीं जाना है, आपको ज्वेलरी शॉप में नहीं जाना है, आप घर बैठे अपने अमाउंट को लिक्विडेट कर सकते हो। साथ ही साथ आप etf में स्मॉल क्वांटिटीज में भी इन्वेस्ट करने के लिए देख सकते हो। छोटे से छोटे अमाउंट के साथ भी आप gold etf में इन्वेस्ट करने के लिए देख सकते हो। और ये अमाउंट कितना छोटा हो सकता है, तो 500 रुपए से भी आप gold etf में इन्वेस्ट करने के लिए देख सकते हो। ऐसे में ये काफी अच्छा सिप का माध्यम भी बन सकता है, जहां पे आप धीरे-धीरे सिप के थ्रू भी गोल्ड में इन्वेस्ट करने के लिए देख सकते हो। साथ ही साथ अगर आपको फ्यूचर में लोन अगर उठाना हो तो ऐसे में बैंक के पास एज अ कोलैटरल आप gold etf को गिरवी रख सकते हो और उसके बदले आप लोन उठा सकते हो। इसका मतलब क्या है कि बैंक्स भी gold etf को एक सेफ इन्वेस्टमेंट के तौर पर मानती है। तो आप इससे समझ सकते हो कि gold etf एक कितना सेफ इन्वेस्टमेंट ऑप्शन हो सकता है। साथ ही साथ ये हेज है करेंसी डिप्रिसिएशन का। गोल्ड की प्राइसेस हमें डॉलर में काम करती हुई देखने को मिलती है। ऐसे में इंडियन रुपीस जो रोज हमें गिरता हुआ देखने को मिलता है, उसके अगेंस्ट भी हमें इस etf के थ्रू एक प्रोटेक्शन मिलता हुआ देखने को मिलेगा। तो अगर आप मार्केट से प्रॉफिट बुक कर रहे हो और उस प्रॉफिट को कहां सिक्योरली पार्क करना है वो आपको पता नहीं है, तो gold etf एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है जहां पे आप अपने प्रॉफिट्स को पार्क करो और जब मार्केट गिर जाए तब वहां पर प्रॉफिट बुक करके वही पैसा आप मार्केट में डालो और नीचे की कीमत पर स्टॉक्स को खरीदो। तो ऐसे में अगर आप gold etf में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो एक सबसे अच्छा ऑप्शन जो है वो groww की तरफ से सामने आता हुआ देखने को मिल रहा है, जहां पे groww ने रिसेंटली gold etf लॉन्च किए हैं। इसका एनएफओ 7 से लेकर 18 अक्टूबर के बीच में आपको चलता हुआ देखने को मिलेगा। अब ये etf जो है रिसेंटली लॉन्च किया गया है, ऐसे में अगर आप शुरुआत से इसमें इन्वेस्टेड रहते हो तो जैसे जैसे ये etf हमें ग्रो होता हुआ दिखाई देगा वैसे वैसे ही आपका पैसा भी यहां पर आपको ग्रो होता हुआ देखने को मिलेगा। ऐसे में सबसे अच्छी बात होती है कि किसी भी etf के शुरुआत से ही आप इसमें इन्वेस्टेड रहो, और ये groww की तरफ से एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मुझे दिखाई दे रही है जिसमें आप अभी इन्वेस्ट करने के लिए देख सकते हो। और इसमें इन्वेस्टमेंट करने का मिनिमम अमाउंट जो है वो बस पांच सौ रुपए है। तो जरूर जाइए gold etf जो कि groww की तरफ से लाया गया है उसमें इन्वेस्ट करने के लिए जरूर देखिए। मैं आपको मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।